आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एकदम सिंपल और बहुत ही इजी recipe. कभी भी कुछ चटपटा खाने को मन कर रहा हो और स्पाइसी खाने को मन कर रहा हो और समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है तो आप इस recipe को इजी से बना सकते हैं। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। हेलो दोस्तों, मैं हूं सीमा, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। इस मज़ेदार recipe को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है। इसमें मैंने एक कटोरी पानी ऐड कर दिया है और जैसे हमारा पानी गर्म हो इसमें हम आधी चम्मच अजवाइन ऐड कर देंगे, आधी चम्मच राई डालेंगे और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे और साथ में ही डालेंगे एक चम्मच यहाँ पे तेल। तो तेल से हमारे ये नाश्ता बहुत ही खस्ता बनेगा। अब मैंने यहाँ पे आधी कटोरी सूजी ली है, वो ऐड कर देंगे। एक कटोरी पानी में आधी कटोरी सूजी ऐड करेंगे। सूजी की जगह आप चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। सूजी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो से तीन मिनट में गर्म पानी में सूजी को मिक्स करेंगे तो ये सूजी एकदम से गाढ़ा हो जाएगा और जो दानेदार लगता है वो भी नहीं लगेगा, बिल्कुल चिकना हो जाएगा। तो ये सूजी का डो बन के तैयार हो गया है। इसे हम एक प्लेट में निकाल के ठंडा करेंगे। अब बनाते हैं हम मसाला। एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे और जैसे ही तेल गर्म हो उसमें डाल देंगे हम जीरा और साथ में ही डाल देंगे पत्ता गोभी। पत्ता गोभी के साथ डालेंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई और दोनों को अच्छे से भून लेंगे। सब्जियों की क्वांटिटी आप आपके हिसाब से कर सकते हैं। इन दोनों को दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि इनका कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। पत्ता गोभी अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें डाल देंगे एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ। प्याज को भी हम दो मिनट के लिए भुनेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। इन दोनों को हम एक मिनट के लिए चलाते रहेंगे। प्याज भी हमारा भून चुका है। अब इसमें डाल देंगे एक छोटी साइज़ का टमाटर। टमाटर का खट्टापन आता है तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। टमाटर की जगह आप नींबू का रस भी डाल सकते हो या फिर आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। टमाटर भी अच्छे से भून चुका है। इसमें डाल देंगे दो आलू उबले हुए, मैंने अच्छे से मैश कर लिए हैं। और साथ में डालेंगे हम यहाँ पे मसाले। तो मैंने डाला है आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, टेस्ट के हिसाब से नमक, हल्दी पाउडर और, और एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो से तीन मिनट में ये सारे मसाले आसानी से भुन जाएंगे और आलू में भी कलर आ गया है बहुत ही अच्छी तरीके से। ये आलू का चटपटा मसाला बनके तैयार हो चुका है। इसे भी हम एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेंगे। करते हैं हम आगे की तैयारी। तो यहाँ पे हमारी सूजी भी अच्छे से ठंडी हो चुके हैं। इसे अच्छे से मैश करके इसे डो की फॉर्म में लाना है। तो हाथों पे थोड़ा सा तेल लगा ले ताकि ये हाथों पे चिपके नहीं। तो इस तरह से हमारा डो बन के तैयार हो चुका है। अब हमें बनानी है यहाँ पे छोटी-छोटी लोइयाँ। तो मैं हाथों में थोड़ा सा पोर्शन लूँगी और इस तरह से इसे अच्छे से फैला लूँगी। इसे कटोरी जैसा बनाना है थोड़ा सा। फिर इसमें हम थोड़ा सा मसाला रखेंगे, ज़्यादा नहीं रखना है, सिर्फ थोड़ा सा ही रखें। आलू मसाला रखने के बाद ऊपर से अच्छे से कवर कर देंगे।
एकदम आसानी से बनके तैयार हो जाता है ये और इसी तरह से मैं सारी लोइयाँ बना के तैयार कर लूँगी। यहाँ पर शेप आप आपकी पसंद का कोई भी बना सकते हो। सारे बॉल्स बन के रेडी हो गए हैं। अब चलते हैं हम इन्हें फ्राई करने के प्रोसेस में। इन्हें फ्राई करने के लिए मैंने तेल को पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो एक एक करके सारे पीस हम इसमें डाल देंगे। पहले तो हमें तेल को हाई फ्लेम पे गर्म करना है। और जैसे ही हम ये बॉल्स तेल के अंदर डालें तो यहाँ पे हम गैस को फ्लेम को मीडियम कर देंगे। और मीडियम फ्लेम पर ही हम इन्हें उलटते पुलटते हुए अच्छे से पका लेंगे। इन्हें अच्छे से सेकने में यहाँ पे हमें चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा। अगर हम यहाँ पे गैस का फ्लेम को हाई रखेंगे तो ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से कच्चे रह जाएँगे। इसीलिए हमें मीडियम फ्लेम पे ही इन्हें उलटते पुलटते रहना है। अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर के हो चुके हैं। हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। तो ये हमारा suji ka nashta बनके तैयार हो चुका है।
आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही क्रिस्पी बना है और देखने में भी ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। मैं आपको तोड़ के भी बताती हूँ। ये देखिए, ये बिल्कुल भी तेल नहीं सोखता है और बनके कितना अच्छा तैयार हुआ है। और ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी है और टेस्टी के साथ में ये बहुत ही healthy भी है। तो एक बार इसे ज़रूर से ट्राई करना आप। और अगर आपको आज की मेरी recipe पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपने और अपने परिवार का ध्यान रखिएगा। Thank you for watching.